राजनीती के रंग में रंगे रिष्टों का अस्तित्व मिठ जाता है राजनीती और रिष्टों में अगर लडाई हो तो ये राजनीती बाजी मार जाती है और राजनीती के अखाड़े में रिष्टों का कोई अस्तित्व नहीं बचता इसका इतिहास गवा है कई परिवार ऐसे हैं जिनके सदस्य राजनीती के अखाणे में एक दूजे के साथ नहीं एक दूजे के खिलाफ खड़े रहे हैं और इसका एक हालिया उधारन, ताजा उधारन, सबसे पुराना उधारन, सबसे मस्बूत उधारन है गांधी परिवार गांधी परिवार दो हिस्तों में बटा और ये दो हिस्ते ना सिर्फ एक दूजे से अलग हुए बलकि एक दूजे के खिलाब आज तक खड़े हैं मेंका गांधी और सोनिया गांधी एक वक्त पर कहा जाता है किताबों में भी इनके रिश्टे को लेकर तमाम तरह के खुपसूरत बाते लिखी गए हैं ये प्यार तकरार में बदल गया और वो तकरार अब तक जारी है पूर्व केंद्रिय मंत्री मीनका गांधी भारती जन्ता पार्टी की ओर से अक्सर प्रहार करती हैं अपनी ही जेठानी सोनिया गांधी पर हलाकि सोनिया गांधी मेंका के खिलाफ कुछ भी कहने से बच्चती हैं मेंका गांधी के खिलाफ किसी भी तरह का कोई भी बयान देने से खुद को रोकती ही आई हैं आस तक आपने मेंका गांधी के मुँँ से सोनिया गांधी को लेकर खरी खरी बाते सुनी होंगी कभी सोनिया गांधी की प्रॉपर्टी पर सवाल उठाते हुए देखा होगा तो कभी सोनिया गांधी के नित्रत्व कपर कभी कॉंग्रिस को वन्शवाद से जोड़ा होगा तो कभी परिवारवाद से लेकिन आच इस खास रिपोर्ट में गांधी परिवार की देवरानी जेठानी गांधी परिवार की इन दो बहुँओं से जुड़ी एक खास बात हम आपको बताएंगे यह उस वक्त की बात है तारीफों के पुल उन्होंने बांधे ये खबर हम आपको आज इसलिए बता रहे हैं क्योंकि मेनका गांधी के कॉंग्रेस में शामिल होने को लेकर सियासत गर्माई है मेनका के कॉंग्रेस में शामिल होने को लेकर लगतार खंबरे आ रही है कहा जा रहा है कि बीजेपी के ध वही तमाम राजनीतिक विशलेशक सुनाते हैं जो संभावनाय दिखाते हैं मेनका के कॉंग्रेसी होने की तो चलिए आपको बताते हैं सोनिया गांधी की तारीफ में मेनका गांधी ने क्या कुछ कहा और क्यों आखिर उनके कॉंग्रेस में शामिल होने से पहले इस तरह की खबरे अच्छानक जोर पकड़ रही है देखिए ज़रा भारतिय जंता पार्टी की वरिष्ट नेता उतरप्रदेश के सुल्तानपुर से सांसद और साथ ही पूर्व केंद्रिय मंत्री मेनका गांधी इन दिनों लगतार सुर्खियों में पनी हुई है मेनका गांधी को लेकर एक के बाद एक खबरे आती जा रही है कहा जा रहा है कि मेनका गांधी बीजेपी से अलग होकर कॉंग्रेस का दामन थाम सकती है मेंका गांधी BJP से अलग होकर कॉंग्रेस पार्टी में जाने का मन बना सकती है जिसके पीछे की बचा BJP से मिला धोका है और कॉंग्रेस में जो उम्मीद दिखाई पड़ रही है वो उम्मीद है ये बात तो आप सब जानते हैं मेंका गांधी की जोली इस बार खाली है अच्छा को लेकर लगातार तमाम तरह की खबरें सुनने में आ रही हैं। ऐसी तमाम खबरों के बीच में अब हम आपको बताएंगे कैसे मेंका गांधी बड़ा बयान दे चुकी हैं अपनी जेठानी वा यूपीय चेयर परसन सोनिया गांधी को लेकर। मेंका गांधी कई दफा राजनीती के अखाडे में अगर सोनिया गांधी पर सवाल उठाती हैं, सोनिया गांधी में कमिया निकालती हैं तो यही मेंका गांधी एक बार नहीं बलकि कई बार सोनिया गांधी की तारीफों के पुल भी बांध चुकी हैं। आज अपने स्तीफे को लेकर जो लगतार चर्चा में है मेनका गांधी वही मेनका गांधी एक वक्त पर सोनिया गांधी की तारीफों को लेकर भी काफी ज्यादा सुर्खियां बटोर चुके हैं देश के सबसे बड़े राजनीति घराने यानि गांधी परिवार की दो बहुएं मेनका गांधी और सोनिया गांधी इनहीं से जुड़ा एक किस्ता हम आपको सुनाने जा रहे हैं गांधी परिवार की छोटी बहु मेनका गांधी ने अपनी जेठानी सोनिया गांधी पर सार्वजनिक तौर पर प्यार लुटाया सोनिया गांधी के सार्वजनिक तौर पर तारीव की ये उस दौर की बात है जब मेनका गांधी पीली भीट से सांसत थी और पीली भीट में जिला अनुश्रवन समीती की बैठक में उन्होंने बीएसे अधिकारी को सोनिया गांधी की मिसाल देते हुए एक किस्सा सुनाया हुआ कुछ ऐसा था कि मेनका गांधी को लगतार शिकायते मिल रही थी कि बीएसे दफ्तर में विश्वत खोरी चरम सीमा पर पहुँच चुकी है इस पर बीएसे अंबरीश कुमार यादव ने अपना जवाब दिया तो मेनका ने अपनी जिठानी सोनिया गांधी की मिसाल दे और अपनी जिठानी सोनिया गांधी पर जम कर प्यार लुटाया कहानी सुनाते हुए पूर्व केंद्रिय मंत्री बोली एक बार सोनिया गांधी के एक रिष्टदार ने एक दुकान शुरू की उस दुकान में लिखा मैं सोनिया गांधी का रिष्टदार हूँ आप यहां जिस पर सोनिया गांधी ने अकबार में इश्तिहार निकाला आप लोग अपने काम के लिए किसी और जगह जाईए उस दुकान पर मच चाहिए इस मिसाल को पेश करने के बाद मेंका ने अधिकारियों से कहा मैं भी आप लोगों से यही चाहती हूँ कि आप लोग भी इश्ति जनिक तोर पर अपनी जेठानी सोनिया गांधी के लिए प्यार बरसाती हुई दिखाई पड़ी सवाल भले ही कई दफ़ा उन्होंने सोनिया गांधी पर उठाए हो उनकी संपत्ति पर उठाए हो उनकी राजनीती पर उठाए हो लेकिन सच तो ये है कि अपनी जेठानी सोन सुनाई पढ़ रहा है